आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चेनल हिकमते युनानी हमारे चेनल को आप लाइक करे सब्सक्राइब करे और शेयर करे और गंटी के बटन को भी प्रेस करे जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो दोस्तो हमारा जो सिलसिला चल रहा है वो कानून मुफरद अजा की अद्वियात का चल रहा है हमने पहली तीन तहरीक को बयान कर दिया है पहली तीन तहरीक आसाबी उजलाती उजलाती आसाबी और उजलाती गुदी इनकी सभी जो अद्वियात हैं ये हमने बयान कर दी है और आज जो हमारा सिलसिला है गुदी उजलाती तहरीक का है जिसमें हम मुहरक चार और सदीद चार गुदी उजलाती मुहरक और गुदी उजलाती सदीद इनको बयान करेंगे तो गुदी उजलाती जो अद्वियात हैं इनका जो बुनियादी काम है वो जिसम के अंदर सख्रा को बढ़ाना होता है गुदी जाजबा को तहरीक देना होता है जिसम के अंदर हरारत गरीजा को पैदा करना होता है जिगर को तहरीक देना होता है जिसम में फाजिल जो रितुबात हैं उनको खारिज करने का इनका बुनियादी काम है और तुर्शी तिजाबियत एसिड का खात्मा करना गुदी उजलाती अधुवियात का ये बुनियादी काम है तो दोस्तो हम चार नंबर तहरीक की गुदी उजलाती तहरीक की मुहरक और सदीद को बयान करेंगे इन्हें जादतर हुकुमा इस्तमाल नहीं करते क्योंकि ये बहुत हलकी दवाई होती है इनके हम सबसे पहले अजजा बताएंगे इनको बनाने का तरीका और इस्तमाल करने का तरीका बताएंगे गुदी उजलाती मुहरक में अजवायन देशी और तेज पात ये 40-40 ग्राम लेकर बारीक सफूफ बनाएं और बस मुहरक चार गुदी उजलाती मुहरक तयार है इसकी मिक्दारे खुरा के एक ग्राम सुबह शाम ताजा पानी से दे सकते हैं या अजवायन पुदीना के कावे से भी दे सकते हैं इसी तरह से गुदी उजलाती सदीद जिसे चार सदीद कहते हैं इसके अजजा अजवायन देशी तेज पात और सुर्ख राई तीनों 40-40 ग्राम लेकर तीनों को बारीक सफूफ बनाकर रख ले बस आपका गुदी उजलाती सदीद तयार है इसकी भी मिकदार एक-एक ग्राम सुबह शाम दे सकते हैं और सुबह दो पैर शाम भी आप इसको दे सकते हैं ये ताजा पानी या अजवायन पुदिद्गना के कावे से भी इसको आप दे सकते हैं इनका जो काम है वो इनका बुनियादी काम जिस्म के अंदर सफरा को बढ़ाना होता है गुदुदे जाजबा को तहरीक देना होता है और जिस्म के अंदर हरारत पैदा करना होता है और जो आसाबी रितुबात होती हैं उनको खारिज करना होता है तुर्सी तेजाबियत का खात्मा करना होता है ये गुदि उजलाती सदीद और मुरक का काम है लेकिन ये बहुत हलकी दवाई है इसलिए बहुत कम इनको हुकमा यूज करते हैं अपने परियोग में लाते हैं तो दोस्तों आप अपने मिजाज देखकर रोगी की अच्छी तरह से तस्खीस करके आप इन दवाव को इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों कल हम गुदि उजलाती मुलयन को बयान करेंगे इसी के साथ हब हम चलते हैं मिलेंगे कल नेक्स्ट वीडियो में तो जाने से पहले आपको मैं एक बात बतादू कि ये जो हमारा यूटूब चैनल है आप इसको सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेर करें जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो दोस्तों कानून मुफरद अजा को सीखने के लिए आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जो नए हुकुमाब हैं बनना चाहते हैं वे हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और शुरूख से ही वीडियो को देखना शुरू करें जिसमें हमने कानून मुफरद अजा को सीखने का काम किया है सिलसला जारी क्या है उन सीखें उन से और तस्खीस सीके और फिर ये वीडियो देखे तो आपके बहुत काम आएगी नए हुकुमा के लिए बहुत ही बहतरी नी चैनल है तो दोस्तों आप इसको सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों से भी कराएं इसी के साथ हम चलते हैं असलाम आलेकुम रहमतुल्ह बरकातु